Hello all of you guys, welcome to my YouTube channel study material A to Z. Air force X and Y group 2020 वाले अभ्यर्थियों के लिए बहुत बड़ी बिग अपडेट जो कि रिसेंटली आपकी दोस्तों आ चुकी है, क्योंकि बहुत सारे कैंडिडेट्स थे लगातार जो कि एनडीए के एग्जाम को पोस्टपोन करवाने में लगे हुए थे, लेकिन इसी के बीच में जो आपके अभी जो लेटेस्ट अपडेट है जो आपको आपको मैं सभी जो लेटेस्ट अपडेट है वो आपको शेयर करूंगा। और दोस्तों आपके जो कैंडिडेट्स वैकेंसी का इंतजार कर रहे हैं क्योंकि एयरफोर्स का वैकेंसी नहीं आया, उन कैंडिडेट्स के लिए भी यहाँ पे अपडेट की बात करेंगे। तो यहाँ पे जो आपके सवाल थे कि एग्जाम पोस्टपोन करवाया जाए क्योंकि कोविड नाइन्टीन का जो है वो प्रोसेस बहुत ज़्यादा है, लेकिन आपके जो एयरफोर्स के काफ़ी कैंडिडेट्स जो, जो कि काफ़ी समय से उनकी तैयारी हो चुकी है और वो रेडी हैं, लेकिन यहाँ पे सवाल यही रहता है कि आपके जो कैंडिडेट्स जो बोल रहे थे कि एग्ज़ाम को पोस्टपोन करवाया जाए, लेकिन यहाँ पे इसका फाइनली रिजल्ट आ चुका है कि आपके जो एग्ज़ाम वो पोस्टपोन नहीं होंगे। ये एक बहुत बड़ी खबर आ चुकी है। तो आपकी एग्जाम डेट जो क्या रहेगी एंड आपकी वैकेंसी कब तक आएगी, सारे सवालों का जवाब एक वीडियो के साथ आपको देने वाला हूं। जो भी कैंडिडेट्स नए हैं वो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑन कर लीजिएगा। एंड गाइज आप जो डिफेंस की तैयारी कर रहे हैं, आपने हमारे टेलीग्राम को ज्वाइन नहीं किया तो टेलीग्राम को जाकर ज्वाइन कर लीजिएगा। डिफेंस से रिलेटेड टेलीग्राम पे आपको सब कुछ दिया जाता है, तो जाकर ज्वाइन कर लीजिएगा। अब चलिए गाइज स्टार्ट करते हैं आपके जो जितने भी सवाल बन रहे हैं उनको साथ। गाइज एयरफोर्स की ऑफिशियल वेबसाइट पे अभी तक जो कोई नोटिफिकेशन नहीं आया है, लेकिन आपको जल्द ही इसके बारे में भी अपडेट मिल जाएगा कि एग्जाम जो कब कंडक्ट करवाए जाएंगे। और दोस्तों एग्जाम जो पोस्टपोन नहीं होंगे, ऐसा मैं क्यों बोल रहा हूं, क्योंकि नीट और जेई के एग्जाम एंड एनडीए के एग्जाम आपके कंडक्ट करवाए जाएंगे और फाइनली जो आपका जो कि फैसला आ चुका है उसके अकॉर्डिंग जो सभी एग्जाम कंडक्ट होंगे। अब सारी चीजें जो आपकी जो प्रोसीजर है वो आपकी स्टार्ट हो जाएगी। तो बहुत सारे कैंडिडेट्स थे जिनके साथ ये बोल रहे थे कि उनको परेशान, लेकिन अब जो फाइनली आपको तैयारी में दोस्तों सभी को जुट जाना है और आपके एग्जाम की अपडेट जो कब तक आ सकती है उसके बारे में भी बात करेंगे। उससे पहले दोस्तों आपको मैं बता देता हूं कि एयरफोर्स का वैकेंसी के बारे में बहुत सारे कैंडिडेट्स पूछ रहे थे कि सर एयरफोर्स का वैकेंसी जो कब तक आएगा। तो एयरफोर्स का वैकेंसी भी अब जो बहुत ज़्यादा देरी नहीं करेगा, क्योंकि सभी चीज़ें जो थी वो एक ही चीज़ पे मैंने आपको पहले भी दिया है, हर बार अपडेट कर रहा हूँ कि नीट और जेई के एग्ज़ाम और ये जो आपके जो आपके सेंट्रल लेवल होने के कारण ये चीज़ें जो सबसे ज़्यादा मेंटेन करती है और सबसे बड़ी एजेंसी एनडीए जो है वो भी एग्ज़ाम कंडक्ट करवा रही है। तो यहाँ पे सवाल यही रहता है कि जो आपकी एयरफोर्स का वैकेंसी है वो भी DECLARE होगा, कब तक होगा ये हम भी बात करेंगे। और दोस्तों सबसे बड़ा सवाल ये भी आ रहा था कि आपकी डीओबी जो, क्या सर आपकी डीओबी उसके अकॉर्डिंग रहेगी, तो उसके बारे में भी डिस्कस कर लेते हैं। लेकिन अब बात कर लेते हैं कि एयरफोर्स का एग्जाम जो कब तक कंडक्ट करवाया जा सकता है। तो गाइज एयरफोर्स के एग्जाम की बात करें तो एयरफोर्स के एग्जाम की आपको सितंबर में, यानी आपके सितंबर के फर्स्ट या सेकंड तक कोई ना कोई अपडेट ज़रूर आ जाएगा। और मुझे लगता है कि आपको दोस्तों कम से कम 10 दिन पहले सूचित कर दिया जाएगा, और ऐसा एयरफोर्स अक्सर कर रहा है। तो आपके लगभग देखिएगा सितंबर में आपके एनडीए के एग्जाम स्टार्ट हैं, तो उसी ड्यूरिंग आपका भी नोटिफिकेशन आ जाएगा, यानी आपका अपडेट आ जाएगा। अब एग्जाम जो लगभग दोस्तों अगर बात करें तो आपका एग्जाम लगभग सितंबर तक स्टार्ट हो सकते हैं, सितंबर के एंड तक स्टार्ट हो जाएंगे आपके एग्जाम। और सितंबर जो मंथ मैंने बोला था कि आपको बहुत ही अहम रहने वाला है, तो ये आपके लिए अहम रहेगा। तो अब सभी कैंडिडेट्स जुट जाइएगा और किसी प्रकार की वेट ना कीजिए कि एग्जाम पोस्टपोन होगा नहीं होगा। और दोस्तों आपको अपने हेल्थ के साथ साथ अपनी पढ़ाई को भी जारी रखना है। अब दोस्तों नेक्स्ट बात करते हैं कि आपकी एयरफोर्स का जो वैकेंसी के बारे में कैंडिडेट्स जो कि पूछ रहे थे कि कब तक अपडेट आएगा, तो वैकेंसी का भी अपडेट दोस्तों आपके जो ये वैकेंसी है उसके रोदर यानी उसके दोस्तों आपके जो नेक्स्ट वैकेंसी होगी उसके अकॉर्डिंग मुझे लगता है कि आपके अपडेट आने वाला है। यानी हो सकता है कि आपकी दोस्तों वैकेंसी को बढ़ा दिया जाए और आपके जो साथ में जो एग्जाम कंडक्ट करवाने की बात चल रही है वो जो आपकी यहाँ पे एग्जाम कंडक्ट हो जाएंगे। और आपकी दोस्तों जो आपके एग्जाम यानी आपकी वैकेंसी है वो भी आपकी जल्दी जारी हो जाएगी। और आपके हो सकता है कि आपको एग्जाम जो सितंबर में देखिए एग्जाम कंडक्ट हो जाते हैं, लेकिन आपके एग्जाम जो इस वैकेंसी से आगे वाली को इंक्लूड करके साथ में करवाया जा सकता है। और आपके डीओबी में भी परिवर्तन देखे जा सकते हैं, आपके सिक्स मंथ और ऐड किए जा सकते हैं। ये रही बात दोस्तों आपके सवालों की।
अब दोस्तों सभी का सवाल आएगा कि सर क्या डीओबी में मेरी तो डीओबी हो जाएगी, हमें एयरफोर्स क्या कोई मौका देगा? तो मुझे नहीं लगता कि आपको ऐसा मौका मिल जाए, बट यानी मुझे लग रहा है कि आपकी जो नेक्स्ट वैकेंसी होगी, यानी जो आपकी सितंबर अक्टूबर के जो कि आपकी आती है, उसमें आपकी जो वैकेंसी, क्योंकि सितंबर में एग्जाम कंडक्ट हो जाते हैं लेकिन अभी एग्जाम उसके भी कंडक्ट नहीं हुए, तो उसके आधार पे आपको डीओबी में थोड़ा चेंज देखने को मिल सकता है और ये एक बहुत बड़ी खबर आपके लिए हो सकती है। तो गाइज आपके जितने भी सवाल थे सभी को एक बार फिर से कहूँगा, सभी कैंडिडेट्स जुट जाइए, जो न्यू कैंडिडेट्स हैं, जो वैकेंसी का इंतजार कर रहे हैं वो कैंडिडेट्स, एंड आपके जो एयरफोर्स का एग्जाम जो देंगे वो सभी अपनी तैयारी में जुट जाइएगा। दोस्तों इसी प्रकार की आपको अपडेट मिलती रहेगी आपको, और जो भी कैंडिडेट्स नए हैं वो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑन कर लीजिएगा। तो दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो नेक्स्ट अपडेट के साथ, तब तक के लिए बाय, जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।